आप दुनिया में रोजाना कुछ न कुछ ऐसी अजीब हो गरीब घटनाओं के बारे में सुनते और देखते और पढ़ते होंगे, जो आसानी से आपके गले नहीं उतर दे कुछ महीने पहले काटिस ने छट पर आचार का दाग लगा कर इसे अपनी कलाकरती बता कर प्रदर्शत कर दिया था अब एक टेमाटो केचप बनाने वाली कमपनी ने ऐसी ही टी-शिर्ट की रेंज लॉंच की है जिसमें सौस का दाग लगा हुआ है फैशन और ट्रेंड के नाम पर पता नहीं क्या-क्या रोजाना देखने को मिलता है इस वक्त एक कमपनी की ओर से टेमाटो केचप के असली दाग वाली टी-शिर्ट बेची जा रही है और लोग उसे हस्ते मुस्कुराते खरीब भी रहे है इसके पीछे भी एक वच्छा है जो लोगों को इस टी-शिर्ट की ओर आकरशित कर रही है हाइन्स नाम की लेटिंग केचप मेकिंग कमपनी ने असली टेमाट अब केचप के दाग वाली टी-शिर्ट लाँच की है ThreadUp नाम की यूजड कपडों की कमपनी के साथ टीम अप करके हाइन्स विंटिज ट्रिप कलेक्शन लॉंच किया गया है रिपोर्ट के मुताबिक इस कलेक्शन में 157 पीसिस का सेकिंड हैंड स्ट्रिप वियर मौजूद है इस कलेक्शन को हाइन्स के अमेरिकन स्टोर वेबसाइट पर कभी भी रिलीज किया जा सकता है इस कलेक्शन के लॉंच होते ही लोग एक्स्क्लूसिफ टी-शिर्ट और खुटीज खरीच सकेंगे रिपोर्ट्स के मताबिक क्लोविंग लाइन के बिकने से जो पैसा आएगा उसे ग्लोबल फूट चैरिटी राइस अगेंस्ट हंगर को दिया जाएगा हाइन्स की ब्रांड मैनेजर निका कहना है कि ब्रांड को विश्व भर में इसकी बॉटर और साथ ही धीरे-धीरे निकलने वाली केचप की वज़े से जाना जाता है हम इस क्लोधिंग लाइन के जरिए दाग को स्टेट्मेंट और फैशन से जोड रहे हैं आजकल की जेनरेशन नए कपड़ों से पहले सेकिंड हैंड कपड़े देख रही और इस क्लोधिंग लाइन के जरिए इसी सस्टेनिबिलिटी को डेपलाप किया गया है यह तो थी हाइन्स कंपनी की बाद आज के लिए फिरहाल वस इतना है मिलेंगे आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए देखते रहिए अमरुजाला